Breaking News आज के डेट का ICAI एग्जामिनेशन डिपार्टमेंट का official notification CA exam May June 24 students के लिए। ध्यान से बातें को सुनते रहिएगा। ये चीज अगर आपको आज के डेट में पता नहीं चलेगा, हो सकता है बाद में आपको पछताना पड़े। ध्यान से बातें को सुनते रहिएगा। जिनको ऑफिशियल नोटिफिकेशन नहीं जानना, टाइम जिनको बर्बाद हो रहा है, तो वो सीधा मैंने Chartered Studies के टेलीग्राम चैनल पे पीडीएफ शेयर कर दिया है। सीधा सर्च करो टेलीग्राम पे Chartered Studies, वहां से पीडीएफ में पढ़ लीजिएगा। ये अनाउंसमेंट को एक्सप्लेन करने में थोड़ा सा समय लग सकता है, तो वीडियो को 2x speed या नहीं तो 1.5x speed में देख लीजिए। स्टूडेंट्स, मुझे ऐसा फील होता है कि आप लोग मुझे बहुत ज़्यादा प्यार करते हो, Chartered Studies को बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं। जो लोग अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा। अब आपके स्क्रीन पे ऑफिशियल नोटिफिकेशन शो कर रहा है। ये नोटिफिकेशन किन के लिए? मेकिंग एग्जम्पशन। ध्यान से बातें को सुनते रहिएगा। एग्जम्पशन को परमानेंट से रिलेटेड अनाउंसमेंट है। एक और इंपॉर्टेंट बात, ये अनाउंसमेंट सिर्फ और सिर्फ सीए इंटरमीडिएट एंड फाइनल वालों के लिए है। फाउंडेशन वाले वीडियो को स्किप कर सकते हो, लेकिन फाउंडेशन वाले का भी डाउट आता रहता है। इस अनाउंसमेंट का पीडीएफ हमको शेयर कर रहे थे और पूछ रहे थे डिटेल में एक्सप्लेन करने। तो आप लोगों की जानकारी के लिए बता दें, सीए फाउंडेशन में कोई भी एग्जम्पशन होता नहीं है, तो प्लीज वीडियो को स्किप कर दीजिएगा। देखना है तो देख सकते हो नॉलेज पॉइंट ऑफ व्यू के लिए, लेकिन मेरे हिसाब से कोई काम का है नहीं। अगर आपको सीए इंटरमीडिएट या फाइनल में मई 22 में एग्जम्पशन आया था किसी भी पेपर में, तो ध्यान से बातें को सुनते रहिएगा। मई 22 में आया था एग्जम्पशन, तो कब तक वैलिड होगा? तो वो कब तक वैलिड रहेगा? नवंबर 23 एग्जाम तक, यानी कि लास्ट एग्जाम तक। अभी भी आपका ग्रुप क्लियर नहीं हुआ तो आपका तो तीन एग्जम्पशन एक्सपायर हो गया। तो ऐसे लोग के लिए न्यू कोर्स में अगर आप लोग एग्जाम दे रहे हो तो ध्यान से बातें को सुनते रहिए। तो आप लोगों को एग्जम्पशन परमानेंट करना पड़ेगा, नहीं करोगे then आगे चल करके कोई ऑप्शन नहीं है, बाद में पछताना ही पड़ेगा, आपका एग्जम्पशन लैप्स्ड हो जाएगा। जिनको मई 22 के बाद एग्जम्पशन आया तो उनका एग्जम्पशन तो वैलिड होगा ना कम से कम मई 24 एग्जाम तक, तो उसके बाद रिजल्ट के बाद ये सब काम करना होगा। और जिनको नवंबर 23 एग्जाम में एग्जम्पशन आया किसी भी पेपर में, then उनको कोई दिक्कत वाली बात नहीं, उनको आगे तक एग्जम्पशन वैलिड रहेगा। अभी आपको इसके बारे में नहीं सोचना। यानी कि मैंने अब तक हम लोग ये सीखे कि मई 22 एग्जाम में अगर आपको एग्जम्पशन आया, नवंबर 23 में एग्जम्पशन अगर लैप्स्ड हो रहा है CA intermediate and CA final का, तो ऐसे बच्चे आपको एग्जम्पशन को परमानेंट करना पड़ेगा। नहीं करोगे आपका एग्जम्पशन को लैप्स्ड कर दिया जाएगा। सिंपल सा बात है। क्या इसके रिलेटेड हमारे पास दूसरा ऑप्शन मिलेगा? लेट फाइन से दोबारा ऑप्शन ओपन होगा, जिसका जवाब है जी नहीं, अभी नहीं तो कभी नहीं। जिनका भी एग्जम्पशन नवंबर 23 आखिरी था और उनका ग्रुप क्लियर नहीं हुआ CA intermediate and CA final का, तो ऐसे बच्चों को एक मौका दिया जा रहा है एग्जम्पशन को परमानेंट करने का। और जिनको नवंबर 23 में एग्जम्पशन आया है या जिनको मई 24 तक कम से कम एग्जम्पशन है, तो उनको इसके बारे में सोचने का जरूरत नहीं है। अगर मान लेते हैं कि आपको दो पेपर में एग्जम्पशन है, उसको अगर आपको परमानेंट करना है तो इसके लिए क्या करना होगा? क्या आप एक एक पेपर को कर सकते हो? जिसका जवाब है नहीं। जितने पेपर में एग्जाम्पशन होगा उतने पेपर को एक साथ करना पड़ेगा, यानी कि दो पेपर में है तो दोनों पेपर। I hope कि अब तक ये डाउट क्लियर हो रहा होगा। इस पीडीएफ को अगर आप लोग खुद से पढ़ने जाओगे तो हो सकता है समझने में दिक्कत आ रहा होगा। और जो भी बच्चे का आखिरी अटेम्प्ट था एग्जाम्पशन का नवंबर 23, इसके बाद अगर वो परमानेंट करते हैं then आपको जो भी पेपर, एक पेपर बचा होगा उस पेपर में पास करने के लिए 50% मार्क्स चाहिए। सिंपल सा बात ये समझ लो। अब ये मत समझ लेना कि अगर एग्जाम्पशन आता है तो हमें 50% हमेशा, नहीं, तीन अटेम्प्ट तक आप 40%, लेकिन जिनका एग्जाम्पशन खत्म ही है लेकिन उनको परमानेंट करना है then ऐसे केस वाले बच्चे को 50% मार्क्स चाहिए पास करने के लिए, बाकी तीन अटेम्प्ट तक 40% चल, चल जाएगा, चल जाएगा नहीं मेरा मतलब दौड़ेगा। सिंपल सा बात, इतना समझते रहिए। और अगर आप लोग एग्जाम्पशन को परमानेंट नहीं कर पाते हो then आपका एग्जाम्पशन को लैप्स्ड मान लिया जाएगा, दूसरा ऑप्शन नहीं दिया जाएगा। एक और ऑप्शन है, आप चाहो तो एग्जाम्पशन को सरेंडर करके सारे पेपर में अपीयर कर सकते हो। अब ध्यान से बातें को सुनते रहे। अगर आपको सीए फाइनल पेपर नंबर फोर में May 22, नवंबर 22, मई 23 या नवंबर 23 में एग्जाम में एग्जाम्पशन है तो ये ऑटोमेटिक परमानेंट हो जाएगा self paced module set A में। इसी तरीके से अगर आपको सीए फाइनल का पेपर नंबर फाइव में मई 22, नवंबर 22, मई 23 या नवंबर 23 में एग्जाम्पशन आया है तो ऑटोमेटिक हो जाएगा सेट किसमें, सेट बी में। और हाँ स्टूडेंट्स, इस अनाउंसमेंट का पीडीएफ को मैंने Chartered Studies के टेलीग्राम चैनल पे शेयर कर दिया। सीए फाइनल पेपर वन में एग्जाम्पशन है तो वन में मिल जाएगा, न्यू कोर्स में टू में एग्जाम्पशन है तो टू में, टू में न्यू कोर्स में मिल जाएगा, थ्री में एग्जाम्पशन है तो थ्री में आपको एग्जाम्पशन मिल जाएगा न्यू कोर्स में। पेपर नंबर फोर में एग्जाम्पशन है तो सेट ए में न्यू कोर्स में एग्जाम्पशन मिल जाएगा। पेपर नंबर फाइव में एग्जाम्पशन है तो सेट बी में आपको एग्जाम्पशन मिल जाएगा। पेपर नंबर सिक्स इलेक्टिव पेपर में, किसी भी इलेक्टिव पेपर में एग्जाम्पशन है तो paper number six new course में एग्जाम्पशन मिल जाएगा। Paper number seven old course में एग्जाम्पशन है तो new course paper number four में एग्जाम्पशन मिलेगा। Paper number eight old course में एग्जाम्पशन है तो पेपर नंबर फोर, फोर नहीं, माफ करना, पेपर नंबर फाइव में एग्जाम्पशन मिल जाएगा। इसी तरीके से सीए इंटरमीडिएट वन में एग्जाम्पशन है तो वन में मिलेगा, न्यू कोर्स में टू में एग्जाम्पशन है तो टू में मिलेगा, थ्री में एग्जाम्पशन है तो न्यू कोर्स में फोर में मिलेगा, और फोर में एग्जाम्पशन है तो न्यू कोर्स में पेपर नंबर थ्री में मिलेगा, फाइव में एग्जाम्पशन है तो न्यू कोर्स में पेपर नंबर वन में मिलेगा, सिक्स में एग्जाम्पशन है तो न्यू कोर्स में पेपर नंबर फाइव में मिलेगा, और पेपर नंबर सेवन और पेपर नंबर एट में ओल्ड कोर्स में एग्जाम्पशन है तो न्यू कोर्स में पेपर नंबर सिक्स में मिल जाएगा। तो I hope कि आपको डाउट क्लियर हो गया। एसएसपी पोर्टल पे लॉगिन करके आपको परमानेंट करना पड़ेगा एग्जाम्पशन। जिनका भी एग्जाम्पशन लैप्स्ड होने वाला था नवंबर 23 में, जिनका एग्जाम्पशन अभी आया ही है नवंबर 23 में, या जिनका एग्जाम्पशन मई 24 तक है, तो इसके बारे में आपको सोचने का जरूरत नहीं है। मई 24 एग्जाम तक ध्यान दे।
मेरा मतलब है मई 24 एग्जाम पे ध्यान दे, इस सब पे ध्यान ना दे, क्योंकि जिनको अभी आया ही है वो भी इसके रिलेटेड डाउट पूछ रहे थे। फिर मेरे हिसाब से आपके मन में फिर भी डाउट आता ही रहेगा, तो मैं क्लियर कर देता हूं इसी वीडियो में। मान लेते आपका एग्जाम्पशन लगातार तीन अटेम्प्ट वाला कब तक होगा, आपको पता होगा कि लगा अगर नवंबर 23 में आया तो लगातार तीन अटेम्प्ट तक आपका एग्जाम्पशन रहेगा। जिनका मई 24 में एक्सपायर होगा तो उनको उस समय एग्जाम के बाद, रिजल्ट के बाद अपडेट आएगा कि कैसे परमानेंट करना है इसके रिलेटेड। बाकी जिनको जब तक एग्जाम्पशन है उस उतने दिन तक आप आराम से पढ़ाई करें, उस अटेम्प्ट में आप निकाल ही ले। बाकी ये स्टूडेंट्स एसएसपी पोर्टल पे लॉगिन करके प्लीज कर लीजिए। और जिनको मुझसे करवाना है तो प्लीज मेरा व्हाट्सअप नंबर आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप मुझे मैसेज कर दीजिएगा। मेरा व्हाट्सअप नंबर आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और हाँ, जिनका लैप्स हो गया था नवंबर 23 तक आखिरी था एग्जाम्पशन, उसके बारे में है। और हाँ स्टूडेंट्स, आपका डाउट क्लियर हो गया तो कमेंट बॉक्स में thank you बोलिएगा। एडिशनल डाउट है तो यूट्यूब कमेंट बॉक्स ओपन है, आप वहां पे मुझसे पूछ लीजिए। इस पीडीएफ को डाउनलोड कर लीजिएगा Chartered Studies के टेलीग्राम चैनल से।